असलाव आलेकूम मैं हूँ नकीम उस्टफा और में साथ मौजूद है पाकिसान का बहुत बड़ा नाम सौध बाई सौध बाकिसान क्रिकट को कैसा देख रहे हैं अभी जो अगवानिस्तान से जो हमें शिकर्स नहीं बिलकुल मैं देख रहा हूं बहुत जबर्दस टीम थी और यंग्स्टर्स थे साइम तो मेरा फेवरिट हो गया है वो बहुत अच्छा खेल रहा है और उस देखेंगे ना अब सोला प्लेर थे सोला में से अगर तीन भी अच्छे निकलें जैसे वाफास बूल अपना अहसान उल्ला थे ना आशी बात नहीं हमें दो अच्छी प्ल है और अफगानिसान से हारन तो वह तो हमने तो अभी समझने बीटीन थी जी जी सर असल तो भेजे नहीं क्योंकि जोरत भी नहीं है यहीं बहुत है अच्छा इसी में खुछ हो रहा है आजम भाई की फिट्नेस पर बहुत तनकीत हो रही है लगने ना गलत तनकीत की जारी ह है उन पर तो बहुत अच्छी है जहां कीपिंग है आजम बहुत अच्छा कीपर है कैच भी उसने ऐसे से लिए चोड़े भी है स्टम भी किया तो इस पर गारंटी नहीं है वो तो सब्सक्रास से बहुत है लेकिन हां फिट्निस है उनी जरूरी है इस पर कंपरमाज नहीं हो है लेकिन कुछ प्लेयर की ग्रोविंग ऐसी है जैसे शर्जील को देखे ना फिसे गुड़ेर लेकिन वो नहीं आप चेंज कर सकते बहुत ऐसे प्लेयर है यह आपको उस तरह ही एकसेप्ट करना पड़ेगा तो मैं समझता हूं कि आसम इस गुड़ेर और वह इस फॉर्मे कुछ भी अगर वह फिट भी होता तो कह देते के वह कीपिंग सही नहीं है कि नहीं होती है यह चलता है अब बाकियों को जिस तरह सौ चांस देते ना तो दूसरे को भी तो देखे देखें सौ चाहिए अच्छा साओध भाई एशे कप पे अभी हमें क्या स्टैंड लेना च आज हैं खेलें अगर तके आप यह तो स्पोर्ट्समेन हैं यह स्टार हैं हम तो मुझे तो कोई वह नहीं तकलिफ पाकिसान टीम को भी नहीं है पाकिसान अवाम को भी नहीं हमें किसी से कोई प्रॉब्लम नहीं है उनकों से प्रॉब्लम है वह भागेंगे ना हमें तो किस यहां इसी नहीं है जो पाकिस्तान से नहीं खेल ली इनके जो हैं चम्छे अख्वानी टाइप जी इनको टीम ला क्यले आ अलगा बात है लेकिन खेलेंगे सब और हम पाकिस्तानी डीडी है